तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए mp police और mp tet varg 2 संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है। mp police के एडमिट कार्ड कब तक आ जाएंगे इसके बारे में आपको हम जानकारी देने वाले हैं। mp tet varg 2 जो मेंस की rule book है वो अब तक क्यों नहीं आई है और कब तक rule book आ सकती है इसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। और क्या mp police की एग्जाम डेट आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो लोग भी पहली बार आए हैं mp police का एग्जाम देने वाले हैं वो लोग जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम डेली बेस पर हर दिन एग्जाम एनालिसिस भी करवाने वाले हैं हर शिफ्ट का, जिससे कि आपको पता चल सके कि कौन से शिफ्ट में कैसा प्रश्न और कैसा लेवल आ रहा है। ठीक है, तो हर एग्जाम का हम एग्जाम एनालिसिस भी करवाएंगे, इसलिए ये चैनल आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर mp police पर बात करने वाले हैं। अगर हम mp police की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर ये केविएट जारी किया गया था। आपको पता है mp police के लिए केविएट जारी किया गया था। mp police और वर्ग एक मेंस, इन दोनों के लिए एक साथ में केविएट जारी किया गया था। केविएट आप पढ़ सकते हैं, आप पूरा पढ़ के बता। तो साथियों जैसा कि आपको पता है mp police का एग्जाम आने वाला है, आपकी तैयारी लगभग पूरी हो चुकी होगी, अब केवल कमी रह गई है तो वो आपके प्रैक्टिस की। तो आपके प्रैक्टिस को और परफेक्ट बनाने के लिए चक्षु प्रकाशन के द्वारा बेहतरीन प्रैक्टिस सेट यहाँ पर mp police के लिए लेकर के आया गया है, जिसमें 20 प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेंगे, 5 सॉल्व पेपर आपको देखने को मिलेंगे और लगभग 2200 बहुविकल्पीय प्रश्न आपको देखने को मिलने वाले हैं। हर एक सब्जेक्ट के प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। कुछ इस तरह से आपको प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको हर एक क्वेश्चन दिया गया होगा और इसी प्रैक्टिस सेट के पीछे आपको इन क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी बेहतरीन तरीके से यहाँ पर दिया गया है। इस पुस्तक, इस प्रैक्टिस सेट के अलावा चक्षु प्रकाशन के द्वारा mp police आरक्षक के लिए बेहतरीन किताब भी निकाली गई है, तो इस किताब से आप तैयारी कर सकते हैं और प्रैक्टिस सेट से अपनी प्रैक्टिस को और मजबूती प्रदान कर सकते हैं और mp police के एग्जाम में अपनी एक सीट पक्की कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी, जो कि आपको इसी वीडियो के नीचे देखने को मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के AMAZON या FLIPKART किसी से भी आप इस पुस्तक को मंगा सकते हैं। AMAZON और FLIPKART दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। बताने की जरूरत नहीं है। केविएट का मतलब ये होता है कि अगर आप एग्जाम, कोई एजेंसी एग्जाम कराने जा रही है, उससे पहले वो अपना एक केविएट जारी कर देती है, जिसके आधार पर यह बताया जाता है कि अगर इस पर कोई केस किया जाएगा, कोई कार्रवाई की जाएगी, तो पहले हमको सूचित किया जाए, उसके बाद में ही इस भर्ती के ऊपर कोई केस किया जाए। ठीक है, तो केविएट इन दोनों का एक साथ में जारी किया गया था। कहा जा रहा था वर्ग एक का जो मेंस एग्जाम है ये भी आगे बढ़ सकता है, लेकिन आपको पता है वर्ग एक की मेन्स एग्जाम के एडमिट कार्ड आ गए हैं, यानी कि इसका मेन्स एग्जाम होने जा रहा है। तो इसका भी केविएट mp police का भी एक साथ में जारी किया गया था, यानी कि mp police का भी आपका एग्जाम ऑन टाइम 12 अगस्त से ही होगा। एक दो दिन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन जहां तक ये उम्मीद की जा रही है कि 12 अगस्त से ही आपका mp police का एग्जाम होने वाला है। तो जो लोग भी इस संशय में पड़े हुए हैं कि mp police की एग्जाम डेट आगे बढ़ेगी, भाई बिल्कुल ये उम्मीद छोड़ दीजिए, mp police की एग्जाम डेट आगे नहीं बढ़ेगी, एक आध दो दिन बढ़ जाए तो बढ़ जाए, नहीं तो आगे बढ़ने के बिल्कुल चांस नहीं है। बारह अगस्त से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, फिर आप बाद में पछताएंगे कि सर हम आपकी बात का ध्यान नहीं दिया था, नहीं तो तैयारी कर लेते। अब आप रिवीजन कर लीजिए बढ़िया बेहतरीन तरीके से, ठीक है। बाकी हम आपका रिवीजन जल्दी ही करवाने वाले हैं। जो मेन मेन टॉपिक है, जैसे एमपी में एमपी करंट अफेयर का जो आपका वर्तमान में कौन क्या है, कौन किस विभाग का मंत्री है, यहाँ से एक प्रश्न जरूर आता है। तो ये सब जो मेन मेन टॉपिक है वो हम आपको जल्दी ही कवर करवा देंगे, ठीक है ना। इसी चैनल पर आपको सारी चीज़ें मिलेंगी और इसी चैनल पर आपका एग्जाम एनालिसिस भी करवाया जाएगा। बाकी mp police के बारे में एक बहुत ही खुशखबरी भी हम आपको देने वाले हैं। जो लोग सिलेक्ट होंगे, mp police का आपको पता है वेतन बढ़ गया है, ठीक है, कितना क्या हो गया वो हम आपको बताने वाले हैं लास्ट में। सबसे पहले यहाँ पर आपकी mp police वाली बात खत्म होती है। अब हम यहाँ पर mp tet varg 2 वालों की बात कर लेते हैं। उनका मेन्स का जो है rule book नहीं आई है, क्यों नहीं आई है इन लोग, यही पूछना है। तो देख लीजिए यहाँ पर आपको अभी दिखाई दे रहा है middle school, middle and primary school teacher eligibility test, यानी कि जो आपकी चयन परीक्षा थी उसके बारे में ही यहाँ पर बताया गया। फिलहाल में mp tet varg 2 को लेकर के मेंस की rule book नहीं आई है। सर क्यों नहीं आ रही है rule book? तो देखिए जहां तक उम्मीद की जा रही थी कि आपका इकतीस जुलाई तक जो है आपकी rule book आ जानी चाहिए, लेकिन क्यों नहीं आई? क्योंकि आपको पता है वर्ग एक वालों का एडमिट कार्ड आ गया है। अगर इसी में जो है वर्ग दो की rule book भी डाल दी गई तो क्या होगा, आपको पता है सर्वर इशू तो हमेशा रहता ही है जो है व्यापम का, तो ऐसे में क्या होगा कि सर्वर इशू हो जाएगा, ठीक है ना। और सर्वर बिजी होने की वजह से जो वर्ग एक वाले हैं, इन वर्ग एक वालों का एडमिट कार्ड नहीं निकल पाएगा और फिर इनका एग्जाम छूट जाएगा। फिर ये लोग आंदोलन करेंगे कि आपकी सर्वर बिजी होने की वजह से मेरा एडमिट कार्ड नहीं निकला, ठीक है। इसलिए अभी जो है आपकी rule book को रोक दिया गया है। rule book आपकी लगभग तैयार हो चुकी है, कितनी क्या पोस्ट आने वाली है, कितनी किस विभाग में कितनी वैकेंसी आने वाली है, किस विषय में कितनी वैकेंसी आने वाली है, लगभग सारी तैयारी हो चुकी है। तो जैसे ही आपका दो से छः तक इनका एग्जाम चलने वाला है वर्ग एक वालों का, जैसे ही इनका एग्जाम समाप्त होता है वैसे ही आपकी जो है rule book डाल दी जाएगी। दो में से एक काम किया जाएगा, या फिर से आपका rule book डाली जाएगी या फिर आपका mp police का एडमिट कार्ड डाला जाएगा। लेकिन जहां तक कहा जा सकता है कि आपकी rule book पहले डालेंगे, छः से आठ तारीख के बीच में या फिर दस तक कह सकते हैं आपकी rule book आ जाएगी, ठीक है। इसी बीच आपका rule book आने के दो दिन बाद ही आपके mp police के एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे। यानी कि बारह से एग्जाम है, जहां तक है बारह से मुश्किल है, बारह से नहीं होगा, सोलह तक आपका एग्जाम जा सकता है, दो चार दिन का आगे पीछे हो सकता है। तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपका एडमिट कार्ड भी आठ से दस के बीच में आपका एडमिट कार्ड mp police का भी आ जाएगा और आपकी rule book जो वर्ग दो की है वो भी आपकी आठ से दस के बीच में आ जाएगी। फॉर्म भरने की बात करते हैं वर्ग दो वालों की, तो देखिए आपको पता है आपका एग्जाम कब हो सकता है, पूरा अगस्त और लगभग आधा सितंबर, लगभग दस सितंबर तक जो है आपके mp police के एग्जाम होंगे, ठीक है ना। एक महीना तो आप समझिए, एक महीना तो एग्जाम होंगे ही होंगे mp police के। कम से कम नौ से दस लाख लोगों ने फॉर्म भरे हैं, भले आठ लाख छियासठ हज़ार बताए जा रहे हैं, लेकिन नौ से दस लाख लोगों ने यहाँ पर फॉर्म भरे हैं। आरटीआई जल्दी लगा देंगे तो पता चल जाएगा कि कितने क्या फॉर्म भरे गए हैं, ठीक है। तो सितंबर तक आपका एग्जाम चलेगा, मान लीजिए दस सितंबर तक आपका एग्जाम चलेगा, किसका, आपका mp police का। तो ये आप मान करके चलिए कि पंद्रह सितंबर से, पंद्रह सितंबर से या फिर बीस सितंबर से आपके एग्जाम हो सकते हैं वर्ग दो मेंस वालों की। तो मेंस वाले तैयारी कर लीजिए, आपके पंद्रह सितंबर से एग्जाम हो सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका वर्ग दो की महत्वपूर्ण जानकारी हो गई। हर एक एग्जाम की एनालिसिस के साथ साथ में हर एक एग्जाम की जानकारी हम आपको सही समय पर आपके अपने चैनल Success Junction पर मिल जाती है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप आगे कोई भी एग्जाम देने वाले हो, चाहे आप एम पी एस आई देने वाले हो या आपकी वर्ग तीन की नई वैकेंसी आने वाली है, शिक्षक वाले, ये सब लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं mp police वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है। जो लोग यहाँ पर नया नया सिलेक्शन होगा उन लोग बता दें, प्रदेश के पुलिस कर्मियों को मिलेगा साप्ताहिक अवकाश। अभी तक क्या है, आपको सातों दिन ड्यूटी करनी पड़ती थी, सप्ताह के सातों दिन। अब आपको सप्ताह में एक दिन की छुट्टी भी दी जाएगी, ठीक है। रोटेशन की तरह एक दिन की छुट्टी दी जाएगी आपको सप्ताह में, ठीक है। देखिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पुलिसकर्मियों को वीकली ऑफ देने का ऐलान किया है। सभी पुलिसकर्मियों के लिए रोटेशन में साप्ताहिक अवकाश सुनिश्चित किया जाएगा। आरक्षक से उप निरीक्षक स्तर तक के ऐसे अधिकारी कर्मचारी जिनके पास शासकीय वाहन नहीं है, उन्हें पंद्रह लीटर पेट्रोल भत्ता हर महीने दिया जाएगा। तो पंद्रह लीटर पेट्रोल का पैसा आपको दिया जाएगा। अभी तक क्या था, अठारह रुपए देते थे साइकिल का। उन्नीस सौ सैंतालीस मतलब आप सैंतालीस करो, उन्नीस सौ सतहत्तर से सेवेंटी सेवन से अब तक चली आ रही प्रक्रिया में अठारह रुपए देते थे साइकिल का। अब साइकिल का जमाना तो चला गया भाई, तो अब ये पंद्रह लीटर पेट्रोल का पैसा आपको दिया जाएगा। मुख्यमंत्री शुक्रवार रात सीएम हाउस में आयोजित पुलिस परिवार समागम कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने उन्होंने पुलिसकर्मियों के लिए कई बड़े ऐलान किए। सीएम ने अपने संबोधन में पुलिसकर्मियों के कार्यों और उनके बलिदानों का उल्लेख भी किया है, ठीक है। छह बड़े ऐलान किए, कौन कौन से? पुलिसकर्मियों के लिए पच्चीस हजार नए आवास बनाए जाएंगे। पौष्टिक आहार भत्ता के रूप में एक हजार रुपये हर महीने दिया जाएगा। आरक्षक, प्रधान आरक्षक का वर्दी भत्ता पाँच हजार रुपये किया जाएगा और एपीएस के अधिकारियों को पांचवा वेतन मान दिया जाएगा। भोजन भत्ता सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से दिया जाएगा। पैंतालीस वर्ष से अधिक आयु के पुलिसकर्मियों का निःशुल्क मेडिकल चेकअप कराया जाएगा। तो ये पुलिसकर्मियों के बारे में इस बार इन्होंने काफ़ी कुछ सोचा। बहुत अच्छी बात है कि पुलिसकर्मियों के ऊपर ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन ये इस बार सोचा गया है, बहुत बढ़िया बात है। तो आपका वेतन जो है वो आपका वेतन में लगभग तीन से चार हज़ार रुपये की बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है mp police के वेतन में शुरुआत से ही, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी आपको देनी थी। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। भाई वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और हर एग्जाम का एग्जाम एनालिसिस भी हम आपको इसी चैनल पर करवाने वाले हैं, तो एग्जाम एनालिसिस के लिए भी आपको जो इसको ज्वाइन कर लेना। साथ ही साथ में आपको बता दें, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है जिस पर हम आपको free of cost study material provide कराते हैं। टेलीग्राम चैनल का नाम है Success Junction लाइव, ठीक है, Success Junction लाइव आप सर्च कर लेना टेलीग्राम पर। यहाँ पर आपको मैथ की बहुत सारी किताबें फ्री में मिल जाएंगी, फार्मूला बुक फ्री में मिल जाएगी और मैथ की जो है राकेश यादव सर की क्लास नोट्स आपको फ्री में मिल जाएंगे। English की बहुत सारी किताबें यहाँ पर फ्री में डली हुई, रीजनिंग की बहुत सारी किताबें आपको फ्री में मिल जाएंगी। तो इस चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको DESCRIPTION बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। वैसे भी आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च करना Success Junction लाइव, तो आपको वो चैनल मिल जाएगा। वहाँ पर आप अपनी बात भी कह सकते हैं। एक लाइव चैट ग्रुप है और उसी के डॉक्यूमेंट सेक्शन में आपको ये सारी किताबें फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएंगी और समय समय पर हम वहाँ पर नई नई अपडेट भी डालते रहते हैं, ठीक है। चलिए वीडियो पसंद आ गई भाई, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।